Hello everyone, welcome back to aroundsatya. क्या हाल चाल, सब बढ़िया? चलिए तो आ गया हूं मैं एक बार फिर से आप सभी के लिए लेकर के idioms and phrases का वीडियो। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि idioms क्या होते हैं और Phrases क्या होते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Let's begin the video. Video में हम आगे बढ़े उससे पहले जान लेते हैं कि इडियम का मतलब क्या होता है। देखिए यहां पे लिखा है इडियम। इडियम को हिंदी में कहते हैं मुहावरा। मुहावरा क्यों कहते हैं वो भी बताऊंगा, पहले समझते हैं थोड़ा इसको। इडियम, इसका ओरिजिन है वो ग्रीक से हुआ है। ओरिजिन का मतलब क्या? उत्पत्ति, मतलब पैदा कहां से हुआ है, बना कहां से वर्ड है। तो ग्रीक शब्द, ग्रीक भाषा में एक वर्ड है इडियोस। इडियोस इसका मतलब होता है ओन, अपना, प्राइवेट या निजी, ठीक। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो इडियम है ये ग्रीक भाषा से क्यों बना है। ज्यादातर आपने सब्जेक्ट्स पढ़े होंगे, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, तो जब आप उसमें पढ़ते हो तो कोई भी एक अगर नया वर्ड आता है तो वो लिख के आता है कि ये लैटिन से लिया गया है या ग्रीक भाषा से लिया गया है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लैटिन और ग्रीक भाषा अंग्रेजी का माई बाप होता है, ठीक। तो देखिए अब यहां पे इसका मतलब ओन या प्राइवेट क्यों होता है वो भी बताऊंगा। पहले इसके ना एक जो नॉर्मल सी मीनिंग है इडियम की वो पहले समझ लेते हैं, ठीक। इसका मतलब होता है an idiom is a form of expression. एक जो इडियम होता है वो एक तरीके का अभिव्यक्ति का रूप होता है। एक्सप्रेशन का मतलब होता है अभिव्यक्ति। That is particular to a certain person, जो कि एक किसी विशेष, पर्टिकुलर मतलब विशेष या खास व्यक्ति के लिए होता है। Of group of people, of group of people मतलब क्या, समूह का, यानी कह रहे हैं किसी एक खास व्यक्ति के लिए या एक ग्रुप ऑफ पीपल होता है, मतलब लोगों का समूह होता है, तो उस पर्टिकुलर जगह पे इडियम जो है वो यूज किया जाता है, ठीक। इडियम सबको समझ में नहीं आता, इडियम सिर्फ उसी को समझ में आएगा जो उस भाषा को बचपन से जान रहा है। सेकेंड लैंग्वेज के रूप में जो इसको सीख रहा है उसको समझने में जो है बहुत दिक्कत होता है। तो अब जो इडियम का मतलब होता है वो मुहावरा क्यों होता है? मुहावरा का मतलब होता है मुंह। मुंह मतलब क्या, जो मुंह से कोई भी बात निकलती है। जैसे आपने पढ़ा होगा हिंदी में नाच ना आवे आंगन टेढ़ा, ठीक। तो ये क्या हो गया, मुहावरा हो गया कि मुंह से ये निकल रहा है, ठीक है। तो अब इडियम का मतलब ओन या प्राइवेट क्यों होता है? वो इसलिए क्योंकि जितने भी idioms होते हैं वो लोग खुद से भी बना सकते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा, अगर सिंपल लैंग्वेज की बात करें तो कहते हैं पूरे के पूरे गोबर गणेश हो क्या, घोंघा बसंत हो क्या, बकचोनहर हो क्या। तो इस तरीके के जो वर्ड्स ना लोग खुद क्रिएट कर लेते हैं, उनका अपना खुद का होता है, निजी उसका भाषा का होता है, किसी पराई भाषा से जो इडियम है नहीं लिया जाता है, उसकी ओरिजिनल भाषा से ये बनता है, ठीक है। तो ये तो हो गया पूरा एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट इडियम का। आई होप कि आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। अब देखते हैं कि फ्रेज क्या होता है। फ्रेज का मतलब होता है वाक्यांश, ठीक है। वाक्यांश का मतलब क्या है कि ये किसी वाक्य का हिस्सा होगा, ठीक है। मतलब मीनिंग तो होगी लेकिन इसकी जो पूरी मीनिंग है वो खुद से इसके दम पे नहीं होती है, ये अपनी मीनिंग को बताने के लिए किसी और का सहारा लेगा, ठीक है। तो इसकी मीनिंग देखते हैं। A small group of words, मतलब शब्दों का एक छोटा सा समूह होता है फ्रेज, ठीक है। अगर हम फ्रेजल वर्ब्स की बात करें, उसी की हम बात करने वाले हैं, तो फ्रेजल वर्ब क्या होता है कि इसमें एक मेन वर्ब होती है और उसके साथ एक प्रेपोजिशन लगा रहता है, ठीक है। तो वो दोनों वर्ड्स मिल करके एक नया नई मीनिंग देते हैं। जैसे यहाँ पे क्या लिखा है, ब्रेकअप। ब्रेक, जैसे अगर हम बात करें तो ब्रेकअप मीन्स क्या होता है, एंड या खत्म। तो यहाँ पे ब्रेक मीन्स से टूटना होता है, अप मीन्स होता है ऊपर, यानी ऊपर टूटना। क्या ब्रेकअप का मतलब क्या होता है, खत्म हो जाना, समाप्त हो जाना। आप इसको अच्छे समझ गए होंगे। तो ये तो हो गया फ्रेज का एग्जाम्पल। अब थोड़ा इडियम का भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखिए लिखा है अ मैन ऑफ लेटर्स, यानी प्रख्यात व्यक्ति। अब आप समझ रहे हैं कि यार यहाँ पे ए लिखा है, एक मैन आदमी ऑफ काकी के लेटर्स का मतलब क्या होता है कि पत्र, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसका मतलब तो ये होना चाहिए कि पत्रों का एक व्यक्ति, लेकिन यहाँ पे इसकी मीनिंग क्या लिखी है, प्रख्यात लेखक। यही तो कमाल है भैया इडियम का, कि इडियम के जो वर्ड्स जैसे दिखते हैं ना वैसी उनकी मीनिंग बिल्कुल भी नहीं होती। ये बिल्कुल वैसा ही होता है हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। तो लिखा यहाँ पे कुछ और है बट इसकी मीनिंग कुछ और होती है। जैसे वो कहते हैं ना रीड बिटवीन द लाइन, मतलब कि लाइन के बीच में क्या लिखा है, ऊपर ऊपर दिख रहा है वो तो ठीक है, उसके अंदर की मीनिंग क्या है। तो वही यहाँ पे बात है कि अब मैन ऑफ लेटर्स का मतलब क्या होता है, प्रख्यात लेखक, ठीक। तो अब आप समझ गए होंगे इडियम और फ्रेज का सिंपल सा कॉन्सेप्ट। चलिए अब वीडियो को बहुत अच्छे से शुरू कर लेते हैं। तो पहला वाला है अ मैन ऑफ स्ट्रा, इसका मतलब होता है कमजोर व्यक्ति। देखिए केवल मीनिंग हिंदी में जान लेना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो यहाँ दिमाग में फिट कैसे होगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फिट करिए दिमाग में, एक बार पढ़ लीजिए, दोबारा पढ़ने का जरूरत नहीं पड़ेगा। देखिए लिखा है अ मैन, एक व्यक्ति ऑफ स्ट्रा। स्ट्रा का मतलब क्या होता है, तिनका देखा आपने, कमजोर होता है कि नहीं होता है? पुरुआ बहेगा तो पछुआ जाएगा, पछुआ बहेगा तो पुरुआ जाएगा। स्ट्रा मतलब तिनका, ठीक है। तो अ मैन ऑफ स्ट्रा मतलब कि तिनके का आदमी, और यहाँ पे क्या लिखा है, कमजोर व्यक्ति। और जो कमजोर व्यक्ति होता है उसको इधर से दो थप्पड़ मारिए तो उधर लुढ़केगा, उधर से दो थप्पड़ मारिए तो इधर लुढ़केगा, ठीक है। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं, भी समझ जाएंगे, ठीक। He never succeed to give up smoking, धूम्रपान छोड़ने में वह कभी सफल नहीं हुआ। As he is a man of strong, क्योंकि वह एक कमजोर आदमी है। कमजोर आदमी का मतलब क्या है? इच्छा शक्ति को लेकर के, मतलब कि उसकी इच्छा नहीं है स्मोकिंग छोड़ने का। दो दिन तीन दिन छोड़ेगा और जैसे ही देखा कि कैप्टन का कहीं प्रचार हो रहा है, फट से पहुंचेगा वहां पे, अब बैठ के वहां पे सुट्टा मारेगा। अगला वाला है और रैनी डे। और रैनी डे का मतलब होता है आवश्यकता। ठीक, कैसे? रैनी का मतलब क्या होता है? बरसात, डे का मतलब दिन। आपने देखा ना बरसात का जो मौसम होता है बड़ा दिक्कत वाला होता है, मतलब कि आपके पास ना पैसा है ना कौड़ी है, अगर पैसा है भी तो आप बाजार नहीं जा सकते। क्यों? क्योंकि बारिश हो रही है। ठीक, तो रैनी डे के लिए लोग बहुत सारी चीजें बना के रखते हैं। हमारे यहाँ क्या होता है, आलू को उबाल के उसकी सुखटी बनाई जाती है। सुखटी समझते हैं, सुखवा करके आलू को धूप में रख लिया जाता है कि बरसात जब आएगा ना तो अगर हम बाजार नहीं जा पाएंगे, बारिश होगा तो घर में आराम से बना के खा तो सकेंगे सब्जी। ठीक है, देखो एग्जाम्पल देख लो, अभी समझ में आ जाएगा। Saving something for a rainy day is very essential. Essential का मतलब होता है जरूरी, यानी बरसात के दिन के लिए या आवश्यकता के लिए बचा के रखना बहुत जरूरी होता है और बहुत से लोग बचा के रखते हैं, आप भी रखते होंगे। अगला है अ रोलिंग स्टोन। और रोलिंग स्टोन का मतलब क्या होता है? बेपेंदी का लोटा। और रोलिंग स्टोन, रोलिंग का मतलब क्या? लुढ़कने वाला। आप पत्थर देखा है ना, आप इधर इधर से मारे तो उधर लुढ़केगा, उधर से मारे तो उधर लुढ़केगा। ठीक है, तो रोलिंग स्टोन का मतलब है बेपेंदी का लोटा, मतलब कि एक ऐसा लोटा जिसका कोई पेंदी नहीं है, जिधर से मारिए इधर लुढ़केगा, उधर से मारिए उधर लुढ़केगा। एग्जाम्पल देखिए लिखा है, politicians have become a rolling stone as they have no regard. यानी जो पॉलिटिशियंस हैं, राजनेता हैं, वो क्या हो गए, बेपेंदी के लोटे हो गए, क्योंकि they have no regard, क्योंकि उन्हें कोई चिंता ही नहीं थी कि हमने क्या कहा। कोई नेता आएगा और क्या कहेगा, कोने कोने बिजली का तार दौड़ाएंगे और जवन केहू किया नहीं करके दिखाएंगे, राशन कार्ड फ्री में बनवाएंगे, आपको ये देंगे आपको वो देंगे, मतलब बहुत बड़े बड़े वादा करता है नेता। और जैसे ही वोट जीतता है, चुनाव जीतता है, सब वादा भुलाई जाता है। यानी जो नेता लोग होते हैं वो बेपेंदी के लोटे होते हैं। नेताओं का कभी यकीन मत करिएगा, क्योंकि उनकी जो रोटी सेकती है ना, जिस तवे पे वो रोटी सेकते हैं उस तवे का नाम होता है झूठ। चौथा लिखा है all Greek and Latin. All Greek and Latin, इसका मतलब क्या होता है? समझ से बाहर। अब ये समझ से बाहर कैसे होगा? देखिए अभी हमने आपको बताया था कि ग्रीक और जो लैटिन है वो अंग्रेजी भाषा का माई बाप होता है, मतलब कि जो अंग्रेजी है वो ग्रीक और लैटिन से बना है। <laughs> आप अंग्रेजी सीखने के लिए वीडियो देख रहे हैं और उसमें भी आपको हिंदी भाषा की जरूरत पड़ रही है समझने के लिए। सोचिए अंग्रेजी सीखना इतना कठिन है तो ग्रीक और लैटिन कहाँ से आएगा समझ में भाई? तो इसीलिए आल ग्रीक एंड लैटिन का मतलब क्या होता है? समझ से बाहर। देखिए जो चीज समझ में ना आए। तो अब देखिए यहाँ पे लिखा है example, Arabic is all Greek and Latin to me. Arabic जो है मेरी समझ से बाहर है, पता नहीं वो क्या अरेबिक में बोलते हैं, अल हबीबी। अब हमको समझ में नहीं आया कि उन्होंने क्या बोला, तो ठीक है अंग्रेजी जल्दी समझ में नहीं, अरेबिक कहाँ समझ में आएगा। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ समझ में आ रहा है, पढ़ लेते हैं। अरेबिक तो पता नहीं क्या किचिर पिचिर किचिर लिखा रहा तो समझे में नहीं आएगा। एट अ स्टोन्स थ्रो, इसका मतलब होता है अति निकट। थोड़ा समझते हैं। At a stone's throw, stone means क्या होता है? पत्थर। यानी आप अपने हाथ से घुमा के पत्थर फेंकिए, कितना दूर फेंक पाएंगे? ज्यादा से ज्यादा 100 मीटर। और ये 100 मीटर की जो दूरी है क्या आपके लिए बहुत ज्यादा है? बिल्कुल नहीं, आप आराम से जा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसका मतलब क्या हो गया? अति निकट। Balaji temple is at a stone's throw from my house. मेरे घर से बालाजी का जो मंदिर है बहुत पास है, मैं कभी भी जा सकता हूं बड़े आराम से। बिसाइड द मार्क, इसका मतलब क्या होता है? असंगत। अब ये बिसाइड द मार्क क्या होता है थोड़ा समझते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहां पे एक टारगेट बनाया, ठीक है, कि आपको जो है एरो यहां पे मारना है, लेकिन आपका जो एरो है आके यहां लगा, ठीक, तो आप क्या कहेंगे? यानी जो आपका एरो था लगना यहां था और लग कहां रहा है? यहां पे। तो ये हो गया ना बिसाइड द मार्क, और जिसको क्या बोलते हैं? असंगत। असंगत का मतलब क्या होता है कि जो काम जिस वक्त हो रहा है वो काम उस वक्त ना करके कुछ और करना। जाड़ा है तो जाड़े में स्वेटर और जैकेट पहनना चाहिए, लेकिन आप सूती कपड़ा पहन के जाड़े में घूम रहे हैं तो क्या होगा, इसे ठुठुर जाएंगे, सुबह तक जम के मर जाएंगे, ठीक। अब इसका थोड़ा सा एग्जाम्पल समझते हैं। लिखा है none will agree with you, कोई भी तुमसे सहमत नहीं होगा, एज योर स्टेटमेंट, क्यों, क्योंकि तुम्हारा जो स्टेटमेंट है, कथन है, इज बिसाइड द मार्क, असंगत। तुम्हारी बात से कोई भी सहमत नहीं होगा क्योंकि जो तुम्हारा बात है, तुम्हारा जो स्टेटमेंट है वो असंगत है। ब्लॉक हेड, ब्लॉक हेड का मतलब होता है मंद बुद्धि। अब ब्लॉक हेड का मतलब मंद बुद्धि ही क्यों होता है? ब्लॉक मीन्स क्या होता है? कोई चीज रुकना, और हेड का मतलब क्या होता है? सर, खोपड़ी, और दिमाग कहाँ होता है? खोपड़ी के अंदर। तो ब्लॉक हेड मतलब क्या? जब बुद्धिमानी आपके दिमाग से बाहर नहीं आती, बुद्धिमानी पे ताला लग जाता है, तब आप क्या बनते हो? मंद बुद्धि। आइए एक एग्जांपल समझते हैं। Undoubtedly your brother is a block head, निसंदेह तुम्हारा जो भाई है वो ब्लॉक हेड है, वो मंद बुद्धि है। अगला है break the ice. Break the ice का मतलब क्या होता है? चुप्पी तोड़ना। जैसे मान लीजिए कि आपके हाथ में आइस है और आपने क्या किया, ब्रेक द आइस, आपने क्या की? चुप्पी तोड़ दी। अब ब्रेक द आइस का मतलब चुप्पी तोड़ना क्यों होता है? बर्फ देखा है आपने? बर्फ, ब्रेक द आइस मतलब बर्फ देखा आपने? बर्फ को चुपचाप आप रख दीजिए, बहुत बड़ा सा, वो आराम से रहेगा, कोई शोर शराबा नहीं करेगा। लेकिन जैसे ही आप बर्फ को तोड़ेंगे तो शोर होगा कि नहीं होगा? बर्फ के जो टुकड़े हैं वो इधर उधर बिखरेंगे तो शोर होगा कि नहीं होगा? तो यही मतलब होता है ब्रेक द आइस का मतलब क्या? चुप्पी तोड़ना। एग्जाम्पल लिखा है, I broke the ice when no one was talking. जब कोई बात नहीं कर रहा था तो मैंने चुप्पी तोड़ दी या मैंने बर्फ तोड़ दी और सभी लोग बात करना शुरू कर दिए। क्राई फॉर द मून, अप्राप्य वस्तु मांगना। क्राई फॉर द मून का मतलब क्या होता है? अप्राप्य वस्तु मांगना, यानी एक ऐसी चीज मांगना जो मिलना बहुत इम्पॉसिबल है। जैसे कोई आपसे कहे कि मुझे चांद चाहिए, चांद कहाँ से ला के दे दोगे भाई? कोनो खिलौना है जो आप ला के दे दोगे, लो चांद लेके आए तुम्हारे लिए। अरे बच्चों को समझाना आसान है कि थाली में पानी रख कर दिखा दीजिए, ये देखो चांद है, ले लो। लेकिन कोई बड़ा आदमी कहे कि हमको चांद चाहिए तो उसको कैसे समझाया जा सकता है? तो इसका मतलब यही होता है कि अप्राप्य वस्तु मांगना एक ऐसी चीज मांगना जिसको लेके आ पाना संभव ना हो। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल में लिखा है, your wish to go on the Mars in 2023 is a cry for the moon. तुम्हारी इच्छा सन 2023 में चांद पर जाने की है, is a cry for the moon, अप्राप्य वस्तु मांगने जैसा है। ठीक है यार, इलान मस्क कोशिश में लगे हुए हैं कि मार्स पे वो कॉलोनी बनाएंगे, लेकिन जब बनाएंगे तब बनाएंगे ना। अभी सन 2023 में कहाँ पॉसिबल है कि आप चले जाइए मार्स पे या मंगल पे। सपने में चले जाइएगा, लेकिन हकीकत में जा पाना तो कठिन ही है। Days of milk and honey, अर्थात मधुर समय या सुखद समय। अब यहाँ पे मिल्क यानी दूध और हनी मिस होता है शहद, यानी दूध और शहद को तरक्की का, समृद्धि का प्रतीक माना जाता है कि जिसके घर में अगर शहद और दूध है तो आदमी खाते पीते परिवार से है, उसका घर बहुत वैभवशाली है, बहुत अच्छा है। लिखा है those days when Hari was living in America were the days of milk and honey for him. वे दिन जब हरि अमेरिका में रह रहा था, वे दिन उसके लिए सुखद थे, मधुर थे। अब अमेरिका बहुत ही ज़्यादा विकसित देश है, वहाँ पे सारी सुख सुविधाएं हैं। तो अब कोई भी व्यक्ति अगर वहाँ पे जाएगा, फॉर एग्जांपल इंडिया से कोई अगर वहाँ पे जाता है तो उसका जीवन तो आराम से बीतेगा ना, क्योंकि वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, कोई वहाँ पे समस्या नहीं है। अगर आपको कोई भी बीमारी होती फट से उसका इलाज मिल जाएगा, हर एक चीज़ वहाँ पे आसानी से मिल जाती है। तो वहाँ पे कोई भी रह के आएगा तो उसकी लाइफ अच्छी तो होनी ही होनी है, सुखद तो होना ही होना है, ठीक है। तो ये रहे कुछ idioms and phrases. आपको कैसे लगे हमारे idioms and phrases कमेंट में जरूर बताइएगा। और हाँ, एक चीज और बताओ कि जिस तरीके से मैं समझाता हूँ वो अच्छा है कि थोड़ा सा इसको बदलने की भी जरूरत है, बताइए। आपके कमेंट का हमको इंतजार रहेगा। Thanks for watching.